इस वीडियो में हम लिमिट्स या हुदूद से थोड़ा और खेलेंगे। यहाँ देखिए g of h of x। वाज़े रहे कि यहाँ फंक्शंस को ज़रब नहीं दिया जा रहा, बल्कि एक कॉम्पोजिट फंक्शन है, यानी दो फंक्शंस का मिलाप, जिसमें h of x की रेंज यानी y values g of x का, इस g of x का डोमेन बन जाती हैं। यानी इस फंक्शन की y values यानी h of x की y values g of x की x values बन जाती हैं। और लिमिट्स की प्रॉपर्टीज के तहत ये g of limit of h of x बन जाता है। और h of x की क्या लिमिट है? x तीन के जब नज़दीक होता जाए, जो कि आप ग्राफ में भी देख सकते हैं। आसान अल्फाज में नंबर एक, h of x की हद निकालिए जबकि x तीन के नज़दीक होता जाए, और नंबर दो, इसे मैं कहता हूं a, और नंबर दो, g में ये h of x की लिमिट डालिए। तो जैसे जैसे x तीन के नज़दीक होता जाता है, हम देखते हैं कि h of x दो के नज़दीक होता जाता है, यानी a हुआ दो, और अब हमें g of टू निकालना होगा। तो g के ग्राफ में x is equal to two पे g सिफर के बराबर है, लिहाजा हमारा जवाब यहाँ हुआ सिफर। याद रहे कि ये तो लिमिट थी, लेकिन ये लिमिट नहीं है, यहाँ पे g सिफर के बराबर है, जो कि आप ग्राफ में भी देख सकते हैं, यहाँ कोई हद नहीं है। इसी तरह अगले सवाल में ये क्या बनेगा? H of limit of g of x, यानी g of x की हद, और हद कहाँ पे? X जब मनफी एक के नज़दीक आता जाए। तो ये आप देख सकते हैं। और जैसे जैसे x मनफी एक के नज़दीक आता जाता है, हम देख सकते हैं कि g of x लामहदूदियत की तरफ बढ़ता जाता है, यानी g of x गैर मुतअय्यना होता जाता है। बाईं जानिब से आए तो g of x मनफी लामहदूद की तरफ बढ़ता है, जबकि अगर दाईं जानिब से आए तो g of x मुस्बित लामहदूद की तरफ बढ़ता जाता है। और चूंकि ये फंक्शन के एक से ज़्यादा नताइज की तरफ बढ़ रहा है, लिहाजा यहाँ फंक्शन की हद का कोई वजूद नहीं है। और अगर g of x का कोई वजूद ही नहीं है तो h किस चीज़ का निकालें, क्योंकि h का तो इनपुट ही g of x था, यानी इस यानी इस पूरी चीज़ का भी कोई वजूद नहीं होगा। तो यहां लिख देते हैं limit does not एग्जिस्ट। गैर मुतअय्यना, ये भी एक शोशा आएगा, थोड़ा अजीब सा है, चला लें, लेकिन गैर मुतअय्यना हद। अब थोड़ा वक्त बचा है तो एक और सवाल कर लेते हैं। तो भैया ये भी क्या बन जाएगा? ये होगा h of limit of f of x, और लिमिट कहाँ? जब x मनफी तीन की तरफ बढ़ रहा हो। अच्छा, यहाँ ये कंफ्यूज मत हो जाइएगा कि मनफी तीन पे तो फंक्शन चार के बराबर है। हम फंक्शन की वैल्यू नहीं, हम लिमिट निकाल रहे हैं, यानी यानी हम x इज इक्वल टू तीन पे हद नहीं निकाल रहे, बल्कि हम x अप्रोचेज थ्री, मनफी तीन है, हमें ये चाहिए। और चूंकि <clears throat> यानी अगर x मनफी तीन की जानिब बढ़े तो f ऑफ x किसकी जानिब बढ़ रहा है? F ऑफ x बढ़ रहा है मुस्बत एक की जानिब, लिहाजा f ऑफ x की हद x अप्रोचेज माइनस तीन पर किसके बराबर है? एक के बराबर है। ये क्या था हमारा? ये a था। अब हमें दूसरा काम क्या करना है? H ऑफ a निकालना है, यानी जो हमारा यानी जो हमारे फंक्शन की लिमिट थी वो h के लिए x बन गई। ये एक पे हमें फंक्शन की वैल्यू निकालनी है। और अब और जब एक को हम देखें तो यहाँ पे तो h ऑफ x गैर मुतअय्यना है, मुस्बत भी और मनफी भी, यानी एक वैल्यू भी नहीं है। और अब हमारा जो h of f of x है वो अनडिफाइंड है, गैर मुतअय्यना है, यानी इस लिमिट का कोई वजूद ही नहीं है।